नमस्ते दोस्तों, thanks Bharat के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, सांप का काटना, जितने भी कीट दंश हैं उनमें सांप का काटना सबसे ज़्यादा घातक होता है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पांच ऐसे घरेलू उपाय हैं जिनको यदि आप करते हो तो कितने ही भी भयंकर जहरीले सांप ने काटा हो, आपका कभी भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि सांप के काटने के जो लक्षण हैं वे क्या होते हैं। कटे हुए स्थान से खून आना, जलन और पीड़ा होना, सूजन आ जाना और शून्यता, शून्यता आ जाना, शून्य होना, और दंश पर जहां उसने काटा है सांप ने वहां हरा या नीला नीला पड़ जाना। दोस्तों, ये कुछ लक्षण हैं। यदि इन लक्षणों की पहचान होती है तो समझ लेना कि यह जहरीले सांप ने आपको काटा है। बहुत ही कम सांप जहरीले होते हैं, लेकिन इन लक्षणों से आप पहचान सकते हो कि ये जहरीले सांप ने काटा है। दोस्तों, इसमें जो पहला उपाय आपको करना है वह सांप काटने के तुरंत बाद जहां पर सांप ने काटा है उससे चार या छः उंगल ऊपर एक खूब कस करके बंधन बांध देना है। या तो कोई रस्सी हो या रबड़ हो या कोई भी ऐसी चीज़ हो जो तुरंत आपको उपलब्ध हो जाए, उससे बहुत ही कस के वहाँ पे बांध देना है। इसको ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि जो खून है उसको ऊपर आने से, शरीर में फैलने से रोका जा सके। इसके बाद जो दूसरा उपाय है दोस्तों, वह जो बंधन बांधा है हमने, उस बांधने के बाद जो स्थान पे सांप ने काटा हुआ है वहां पर स्प्रिट, स्प्रिट होता है ना, या पेट्रोल हो या फिर तारपीन का तेल हो या फिर खूब शुद्ध जो जल है उस, उससे उसको खूब धो लेना चाहिए। जहाँ पे सांप ने काटा खूब धो के और वहाँ दो इंच लंबा और लगभग आधा इंच गहरा एक निशान कर देना, चीरा लगा देना है। और उस चीरे से खूब दबा दबा कर हमें पूरा खून निकाल देना, जिससे काफ़ी जहर वहाँ से निकल जाए। इसके बाद जो दोस्तों हमें तीसरा उपाय करना है वह तुरंत ही शुद्ध देसी घी यदि उपलब्ध हो जाता है तो शुद्ध देसी घी को पी लेना है। इससे ये होगा कि जो शरीर में जहर फैलना था वो जहर नहीं फैल पाएगा और घी आपके जो मुख्य ऑर्गन है, खासकर जो हार्ट है, जो ब्लड को सर्कुलेट करता है, पूरे शरीर में फैलाता है, वो सुरक्षित हो जाएगा और वो जो जहर है वो ज़्यादा फैल नहीं पाएगा और आपके हार्ट, लीवर, किडनी वगैरह जो मुख्य ऑर्गन है वो सुरक्षित हो जाएंगे घी के पीने से। इसके साथ साथ दोस्तों, घी के पीने के साथ साथ सोने नहीं देना रोगी को, या चाहे मिर्च वगैरह मारनी पड़े आंखों में, लेकिन सोने नहीं देना है। ये तीन, तीन उपाय हो गए। इसके बाद जो चौथा उपाय है दोस्तों, वह है नली, कोई भी नली हो या सिरंज हो जिससे भैंस आदि के या मनुष्य आदि के जो सुआ लगा जाता है, उस सुई को हटा के जो सिरंज बच जाती है या कोई नली हो, उससे खींच खींच कर जो चीरा लगा था वहाँ से खींच खींच कर जो जहर है उसको निकालना चाहिए हमें। इससे दोस्तों तत्काल ही ज़्यादातर जो जहर है उसका प्रभाव जो खींच जाता है तो न्यून हो जाता है। मुंह से भी ये काम कर सकते हैं, लेकिन यदि मुंह में छाले वगैरह है तो जो मुंह से चूस कर ये जहर निकालने का प्रयास कर रहा है दोस्तों, उस पर जहर का तुरंत प्रभाव पड़ जाएगा। तो सबसे अच्छा है ऐसा कोई सिरंज वगैरह नली वगैरह से खींचा जाए। दोस्तों जो पांचवा उपाय है वह बड़ा ही ज़बरदस्त है। इसमें आपको करना ये है कि जो पोटाशियम परमैंगनेट होता है, अर्थात जो पानी में लाल दवा डालते हैं उसको पिनको पाउडर भी कहते हैं, उसके दाने जो होते हैं ना वो खूब उस पर मलने चाहिए। वो जो दंश है उस दंश पर खूब मल मलने चाहिए। इससे दोस्तों जहर बाहर की तरफ खिंच जाता है, शरीर में अंदर नहीं फैल पाता। ये बड़ा ही ज़बरदस्त जो है उपाय है। या उसका घोल, पानी का पिनको का घोल किसी भी सिरंज में भर के और खूब अंदर तक गहराई तक सिरंज से फैला देना चाहिए। ये बड़ा ज़बरदस्त। ये दोस्तों यदि आप इन पांच उपायों को प्रयोग सांप के काटने पर करते हो तो निश्चित रूप से कैसा ही भी जहरीला सांप हो आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और इन पांचों उपायों को करने के बाद आपको करना ये है कि जो कुछ नीम की पत्तियां आदि खा के देखनी है, यदि वो पत्तियां कड़वी लगे तो समझ लेना आपका जो जहर है वो निकल चुका है। इसके बाद भी आपको किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह वगैरह ले लेनी चाहिए। आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा सुना, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे YouTube channel thanks Bharat को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्ते जी।